असम सरकार के द्वारा जो निर्णय लिया गया है कि मदरसे और धार्मिक शिक्षा बंद होना चाहिए हाँ आ, सरकारी खर्चे से और इस प्रकार के शिक्षा बंद होना चाहिए। जो शिक्षा राष्ट्र के अहितकर हो, जो शिक्षा आतंकवाद पैदा करता हो, जो शिक्षा जहाँ से आतंकवादी फंडिंग की व्यवस्था होता हो, जो शिक्षा समाज में द्वेष फैलाने का कार्य करता हो, वो शिक्षा बंद होना चाहिए। ना कि वो शिक्षा जो शिक्षा सदैव वसुधैव कुटुंबकम सनातन धर्म संस्कृति की रक्षा सुरक्षा और भारत की जो सनातन संस्कृति है उसकी रक्षा की बात करता हो, जहाँ से कभी भी किसी प्रकार से कोई द्वेष नहीं, कोई विद्वेष नहीं, किसी प्रकार से आतंकवादी फंडिंग नहीं, किसी भी प्रकार से समाज के लिए अहितकर नहीं, वो शिक्षा नहीं बंद होना चाहिए। आज का जो बयान उदित उदित राज जी का है वो दुर्भाग्यपूर्ण है, वो द्वेषपूर्ण बयान उदित राज जी का है। जिस प्रकार उदित राज के मन में जिस हिसाब से पूरे देश के प्रति, साधु संत के प्रति, सनातन धर्म संस्कृति के प्रति, हिंदू जनमानस के प्रति उनके दिमाग में जो विकृति है उसका फलस्वरूप है उन्होंने कहा कि सरकारी खर्च से कुंभ की व्यवस्था बंद होना चाहिए। मैं पूछना चाहूँगा उदित राज से, उदित राज, धर्म आधारित देश की बंटवारा तुम्हारे आकाओं ने किया, जिस पार्टी से तुम काम करते हो, जिस पार्टी में, उस पार्टी के नेतृत्वकर्ता ने धर्म आधार पर देश का बंटवारा कर दिया, तब तुम कहां थे? उस समय में तुम नहीं बोल पा रहे थे, तुम्हारे बाप दादा नहीं बोल पा रहे थे। उसके बाद यह देश सनातन संस्कृति का है, हिंदू जनमानस का है, हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का है और तमाम जो देवी देवता जो सनातन धर्म संस्कृति मानवता कल्याण के लिए काम किया है उनका ही देश है। इसके नाते संस्कृति, संस्कृत और साधु संत के ऊपर बैन करने की बात तुम मत करो, नहीं तो तुम्हारी ये मूर्खतापूर्ण बात मानी जाएगी।